अब हम आते हैं रेलवे के बारे में। आप जानते हैं और बताने की ज़रूरत नहीं है कि पूरे देश में करोड़ों युवा परीक्षा की तैयारी करते हैं। साल भर की रेलवे की वैकेंसी आएगी, बहुत मुश्किल से आती है। आपको याद होगा कि हमने कई महीनों तक रेलवे सीरीज चलाई थी, तब जाकर दो हज़ार उन्नीस में वैकेंसी आई एक लाख छियालीस हज़ार नौकरियों की। आपको बताते हुए ये आ, हर्ष का हश्र हो रहा है, हिंदी में समझिए कि परीक्षा के भी एक साल से ज़्यादा समय हो गए हैं, वैकेंसी आए हुए ढाई साल हो गए हैं, मगर loco pilot, assistant loco pilot की बहाली, ज्वाइनिंग की प्रक्रिया अभी तक पूरी नहीं हुई है। रेलवे के लोग कहते हैं कि कोरोना के कारण नहीं देरी हो रही है। कोरोना तो मार्च से शुरू हुआ है भारत में आधिकारिक रूप से चौबीस मार्च से। तो नौजवान परेशान हैं। एन टी पी सी एक होता है रेलवे में नॉन टेक्निकल परीक्षा, उसके भी फॉर्म भरे, परीक्षा गायब हो गई। अब जब उन नौजवानों को ये बताया जा रहा है, और पहली बार ये बहुत अच्छी बात है रेलवे की तरफ से कि पहली बार रेलवे ने पारदर्शिता दिखाई है और नई भर्तियों पर प्रतिबंध लगा दिया है। और इस साल Indian railway medical services, Indian railway personnel services में कोई भर्ती नहीं होगी। ये ज़रूर कहा गया है कि जो पहले भर्तियां निकली हैं उन पर असर नहीं पड़ेगा, लेकिन उनकी वैकेंसी ही पूरी नहीं हो रही है, ज्वाइनिंग ही नहीं हो रही है। आप रेल मंत्री के ट्विटर हैंडल पर जाके देखिए तो लोको पायलट और असिस्टेंट लोको पायलट, ये zone, Bhopal zone, Gorakhpur zone, Mumbai zone, मार लड़के तमाम उस पर शिकायतें कर रहे हैं, पर कोई सुनने वाला है नहीं उनकी। अब लगता है भी नहीं है कि रेलवे की कोई अब सुनेगा। कारण यह है कि रेलवे की कमाई खराब हो गई है, कम हो गई है, हालत खस्ता हो गई है। वैसी नहीं है जैसे पीयूष गोयल के ट्विटर हैंडल पर रेलवे दिखती है चमकती हुई, वैसी ब्रांडिंग काश रेलवे भीतर से भी होती तो कल्याण हो जाता रेलवे का। ये एक बड़ा सवाल है क्योंकि रेलवे सरकारी क्षेत्र में सबसे अधिक नौकरी देने वाली संस्था है। अब अगर ये संस्था नौकरियां देने के अवसरों को संकुचित करने लगे तो सोचिए कि इस देश के युवाओं का भविष्य एक ही चीज बचा सकता है, वो है व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी में सप्लाई किया जाने वाला मीम और वीडियो। इसकी पूर्ति अगर बढ़ा दी जाए, प्रोपेगेंडा गोदी मीडिया के जरिए बढ़ा दिया जाए, प्रोपेगेंडा की बड़ा ही हम विश्व गुरु टाइप बन रहे हैं, रोजगार की चिंता मत करो, तो भारत के रोजगार बेरोजगारों को सुकून मिलता है। उन्हीं के लिए आगे की ये सूचना बता रहा हूं कि अड़सठ हजार जो रेलवे ने बताया है कि नॉन सेफ्टी कैटेगरी में भर्ती बची हुई है, इसकी समीक्षा की जा रही है। बताइए, अगर ये पोस्ट खत्म कर दिए गए तो इतनी संभावनाएं भारत के नौजवानों की बंद हो जाएंगी। वो ज्यादा समय लगता है व्हाट्सएप मीम में बिताने वाले हैं। सड़सठ हजार।
फिर दो साल में जितने भी पदों का सृजन किया गया है उनकी समीक्षा हो, ये नए आदेश दिए गए हैं। उन पर नई भर्तियां अगर नहीं हुई हैं, अगर दो साल में पोस्ट क्रिएट हुआ है, बहुत लंबा समय लगता है पोस्ट क्रिएट करने में, अगर भर्ती नहीं हुई है तो उन पोस्ट को अब खत्म कर दिया जाएगा, रोक दिया जाएगा। कर्मचारियों के यात्रा भत्ते और दूसरे भत्ते में पचास प्रतिशत तक कटौती होगी। अब इसको लेके मुझी को मेल लिखेंगे जिनमें से ज्यादातर लोग मुझे गाली देते रहते हैं, तो इन सारे लोगों को इसका मतलब है ज्यादा से ज्यादा मीम की सप्लाई किए जाने की, व्हाट्सएप मीम की पचास प्रतिशत तक कटौती होगी, यानी रेलवे के कर्मचारियों का भीतर से हाल बुरा है। आउटसोर्सिंग स्टाफ में कटौती की जाएगी। अब देखिए, ज्यादातर अब नौकरियां रेलवे में जो हैं वो आउटसोर्सिंग के जरिए हैं। अगर इनकी कटौती की जाने लगी तो किस मात्रा में रेलवे बेरोजगार पैदा करेगी ये हम कभी नहीं जान पाएंगे, क्योंकि हमारे यहाँ कितने बेरोजगार हुए ये बताने की आधिकारिक व्यवस्था नहीं है। लेकिन बहुत सारी चीज़ें भारत में पॉजिटिव हैं, वो जानकर खुश रहने की ज़रूरत है। ये भी कहा गया है कि किसी फाइल को भेजने के लिए स्टाफ के साथ मत भेजिए, ऑनलाइन भेजिए ताकि वो भी खर्चा बच जाए और यानी स्टाफ बच जाए, स्टाफ की ज़रूरत ना हो, उसे चलता किया जा सके। और फर्नीचर, अतिरिक्त गाड़ियां, कंप्यूटर, प्रिंटर की खरीद ना हो। उद्घाटन कार्यक्रम ऑनलाइन करें ताकि खर्चा बचे। मनोरंजन, प्रचार, यात्रा, बैंकों को आ, आ, यात्रा जो है वो सब कम किया जाए, यानी प्रचार वगैरह पर विज्ञापन कम दिया जाए। इसका थोड़ा बुरा असर अखबारों पर ही पड़ जाता है, मीडिया का। टीवी में तो रेलवे का विज्ञापन कम ही आता है, तो अखबार वाले वैसे ही उनकी नौकरियां जा रही हैं पत्रकारों की, तो बहुत बुरा है। लेकिन प्रोपेगेंडा के कई तरह के तस्वीरें रोजाना लॉन्च हो रही हैं, तो आप मानसिक रूप से आप कभी खाली नहीं रहेंगे, आपको एकदम पौष्टिक ऊर्जा दी जाती रहेगी। और ये सुनिए रेलवे ने क्यों और क्या कहा इन कारणों के पीछे।
हमारे पास जो वैकेंसी जो है अभी सेफ्टी कैटेगरी में है one lakh fifty three thousand और जो नॉन सेफ्टी कैटेगरी में है वो one lakh thirty seven thousand. तो रफली around two point nine lakh ninety lakh जो है वैकेंसीज हमारे पास हैं, जिसमें से हमने सेफ्टी कैटेगरी की वैकेंसी जो नोटिफाई की हुई है अभी वो seventy two thousand two hundred seventy four already कर चुके हैं। नॉन सेफ्टी कैटेगरी की हमने की है sixty eight thousand three hundred sixty six. So the total notified vacancies are one one lakh forty thousand six hundred forty. तो इसमें से जो अब आप जो नॉन सेफ्टी कैटेगरी वैकेंसीज बची वो उनमें से सिक्सटी एट थाउजेंड के रफली सिक्सटी एट थाउजेंड जो है वैकेंसीज नॉन सेफ्टी कैटेगरी में बनती हैं। उनमें से जो आप लोगों के संज्ञान में एक आया है कि हम लोगों ने अभी कहा है कि रेलवेज को कि आप अपनी सेफ्टी कैटेगरीज की वैकेंसीज एज it is आप भरिए, जो नॉन सेफ्टी कैटेगरीज की वैकेंसी है उनको आप रिव्यू करिए।
अब ये बेरोजगार पूछेंगे कि विपक्ष कहाँ है, विपक्ष ट्वीट कर रहा है, वो उठा रहा है, लेकिन यही बेरोजगार विपक्ष को कौन पूछता है। तो बेरोजगारी का एक मुद्दा भारत में राजनीतिक रूप से समाप्त हो गया है। वैसे कई राज्यों में है गंभीरता के साथ, लेकिन राजनीतिक रूप से समाप्त हो गया है। अगर आप कुछ वैचारिक नैरेटिव वाली राजनीति कर रहे हैं, कुछ तस्वीर वीडियो वाली, तो इस तरह के समस्याओं को आप गायब कर सकते हैं। हाल फिलहाल के चुनावों में ये साबित भी हुआ है, खासकर गोदी मीडिया के दौर में। ये बात मैं क्यों कहता हूं, बहुत बुरा भी लगता है कहने में, लेकिन ये सच्चाई है कि ये वो पब्लिक है जो पब्लिक नहीं है। जनता ने ही जनता के होने का अस्तित्व समाप्त कर दिया है। इसीलिए किसी भी प्रश्न का जवाब नहीं आता है, किसी भी आंदोलन पे जवाब नहीं आता। आपने कब सुना कि मंत्रियों ने बुलाकर प्रतिनिधियों से बात की है, ये आंदोलन हुआ है? अब कोल इंडिया के लोग जो तीन लाख लोग हैं, अब मैं तो नहीं कहता कि सब कोई गोदी मीडिया में बह गए होंगे या व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी में, लेकिन जो बह गए थे वही बताएं कि क्या उन्होंने नहीं देखा था कि छह साल में मीडिया समाप्त हो गया, मीडिया जन सरकार सरोकार के मुद्दों को नहीं उठाता है। अब जब उनकी बारी आई है तो फिर वो मीडिया को क्यों कोस रहे हैं कि मीडिया उनका नहीं दिखा रहा है? क्या आपको लगता है, पता भी है कि तीन दिनों के लिए कोल इंडिया में जो प्राइवेटाइजेशन हुआ है उसको लेकर तीन लाख कर्मचारी आंदोलन कर रहे हैं? आपको कभी पता नहीं चलेगा। अब इन्हीं से पूछिए कि क्या इनको इस बात का फर्क पड़ता है कि सफूरा जरगर एक गर्भवती महिला के खिलाफ किस तरह से अन्याय हुआ, भीमा कोरेगांव केस में किस तरह से दो साल का ट्रायल नहीं हुआ और एक नौजवान लड़के को उठाकर जेल में बंद कर दिया गया, सुधा भारद्वाज। तो क्या इन लोगों को इन संवैधानिक सिस्टम के मसले का कोई फर्क पड़ता है जो ये शिकायत कर रहे हैं कि मीडिया को कोई फर्क नहीं पड़ता? इसीलिए मैं कहता हूं कि ये पब्लिक है, ये वो पब्लिक है जो पब्लिक ही नहीं है। ये कोरबा छत्तीसगढ़ से आए वीडियो को आप देख लीजिए। मेरी बात वैसे दस साल बाद समझ में आएगी, अभी नहीं, इसलिए चिंता मत।